नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि न्यू पेंटा टेबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। न्यू पेंटा टेबलेट का उप्योग किया जाता है। न्यू पेंटा टेबलेट को रोकने के लिए भी आपका डॉक्तर न्यू पेंटा टेबलेट को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है। ज्यादा तर एंटी बायोटिक दवाओं के सामाने साइड इफेक्ट्स में उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है। इसलिए एंटी बायोटिक दवाओं की वजह से ये साइड इफेक्ट्स ना हो। न्यू पेंटा एक ग्रैंड नेम है। न्यू पेंटा टेबलेट के अंदर सॉल्ट कमकोजिशन पेंटो क्राजोल 40 mg होता है। दोस्तों खृपया वीडियो को लाइक करना नख भूलें। अब हम डिसकस करेंगे की न्यू पेंटा टेबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर न्यू पेंटा 40 mg टेबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं। न्यू पेंटा टेबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंते पहले लेना चाहिए। न्यू पेंटा टेबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको न्यू पेंटा टेबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना न्यू पेंटा टेबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की न्यू पेंटा टेबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में New Penta Tablet की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में New Penta Tablet की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं. जैसे पेट में दर्द, पेट से गैस निकलना, मुह में सूखापन, सिर्दर्द, शरीर की मास पेसियों या जोडों में दर्द होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती हैं. इसके अलावा New Penta Tablet की वजह से कुछ व्यक्तियों में Cubs की समस्या भी हो सकती हैं. लम्मे समय तक New Penta Tablet का सेवन करने से, यानी कई महीनों या कई सालों तक New Penta Tablet को लेने से शरीर में Vitamin C, Vitamin B12, Calcium, Iron और Magnesium की कमी हो सकती हैं. इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना New Penta Tablet को दो सपताह से अधिक नहीं लेना चाहिए. लम्मे समय तक या दिन में कई बार New Penta Tablet को लेने से औस्टियो पोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है. औस्टियो पोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है. New Penta Tablet की वजह से औस्टियो पोरोसिस तभी होता है जब New Penta Tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए. अगर आप दिन में कई बार New Penta Tablet का सेवन करते हैं, तो इसकी वजह से भी औस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है. अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से New Penta Tablet को ले रहे हैं, तो आपको कैलशियम और विटामिन D के सप्लीमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियो पोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके. या आपको कैलशियम से भरपूर खादे पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनट सुबह की धूप में बैठना चाहिए. अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं निव पेंटा टेबलेट को ले सकती है या नहीं. वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए निव पेंटा टेबलेट का सेवन करना रेकमेंदेड नहीं है. पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को निउपेंटा टेबलेट को नहीं लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका न्यू पेंटा टेबलेट से सम्बंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं. अच्छों प्लीजिए आपका वीडियो प्लीज वीडियो प्लीज वीडियो प्लीज वीडियो ओना कर दो सकते हैं.